नमस्कार दोस्तों, मैं रवी सिस्वधिया, आप लोगों के लिए हैदराबाद के निजाम सहाब के किचन से एक रसीबी प्रसुत कर रहा हूँ, और उसका नाम है चिकन कालिया, कालिया गार्थ बता है, शुर्वे वाली या रस्य वाली, और इससे पेले कि मैं आपको इंग् दूर दवाएं, तो कि बेल बिटन दवाने से क्या होगा, जो नोटिकेशन से मेरे, वो तुरंद आप पर पहुंचेंगे, अब आपको बताता हूँ, कि इसमें जो परियोक किये जा रहे हैं, इंग्रेट्स वो इस प्रकार है, ये एक किरो मेरे पास चिकन है, फ्रेश बिल है, जो कि एक केबरिस्पून है, एक केबरिस्पून हमरे पास करसूरी मेथी है, जिसे हम फ्रेवर दिनी के दे यूज़ करेंगे, चारीज ग्राम मेरे पास धनिया है, इसे पकार से ये सोट है, सोट आदा चमबाच है, ये पांच केबरिस्पून लाल मिर्च है, जो कि मैं में मध्थानिया यूज़ कर रहा हूं 100 ग्राम शुद्दगी है इसे पकार से 4 प्याज है मीडियम सहिस के जिन हमने प्यूरी बोलीजिये या हमने इसको क्रश कर लिया है और इसे पकार से 100 ग्राम मेरे पास करड़ है इन सब को मिलाके हम बनाने जा रहे हैं मुर्ग कालिया है सबसे मेले हमने हेवी बॉटम की सिप्री लिया है और 2-3 मीड़ गरम हो चुकी है इसमें अब हम टालेंगे है यह हमारा घी क्यूंकि हमारे सिप्री गरम हो गई थी और घी भी लगवाग गरम हो चुका है इसके अंदर हम दा रहे हैं चिकन को लाइट राउन कर लेंगे आप देख रहे हैं हमारा चिकन है यह गोटन राउन हो गया है पड़िया हूंकि अच्छा फ्राई हो गया है अब हम गेस को कम कर रहे हैं और इसे एक सेप्रेट अब इसे अंदर रिखा गया है जारेत से रिखा गया है कि जो हमारा गी है यह निचे निकल जाएगा इस परकार से रिखा गया है अब देख रहा है कि चिकन जो है मैंने एक सेप्रेट प्रेट में निकाल लिया है अब इसे की के अंदर हमको यह हमारा प्याज है इसे बोल्डन दौक रहेंगे आप देख रहे हैं कि हमारे प्याज है बड़िया गोल्डन रान हो चुक है अब मैं गयस को कम कर रहा हूं लोंग और हिंग डालता है हम और पास मिर्चे बढ़ाणिया मिर्चे यह यह हैं बोज जाद थीकी नहीं होती है वीडियम नमक पर आपको बतना भूल गया था नमक है दो डबल स्पून क्रस्ट जिंजर स्वाट पावडर और दगी अब हम बढ़िया मसाले को भूल लेंगे मसाले को पकाने के लिए हमें इसके अंदर पाइड आना पड़ेगा पानी आप अपने अंदर से डालें मैंने एक ग्लास कप डेड़े ग्लास कप रियुट किया है और गेस को तेज कर दें इसी में यह पगेगा आप देख रहे हैं कि हमारा मसाला है यह बहुती बढ़िया पग्या है गी ऊपर फ्लोट कर रहा है अब इसके अंदर हम अर्दी के अप्योग कर रहे हैं गरम मसाला धनिया साथ यह में पास कसुरी मैंती है इसे भी डाल रहे हैं कसुरी बच्ची फ्लेवर के लिए होती है अब इसमें हम डालेंगे चिकन और पूरा चिकन डालेंगे इसको हम अच्छे से मिट्स कर देंगे चिकन हमने इसमें डाल दिया है मसाले में और बागी के प्यों इंगिनेट्स है वो भी डाल दिया है अब इससे अच्छी तर से मिट्स करके धूल लेंगे यह बहुत ही शांदा रेसिपी है रेजाबत की और आपको याद होगा कि मैं जो भी रिस्पी बनाता हूँ वह डिप्रेंट और अलग हट्के होती है अब इसको भुनने के लिए जिससकी अच्छी भुने ही हो जाए इसमें हम यह ग्लास पाइंट आतेते हैं और फुल पगातेते हैं यह चिकन है इसलिए इसको ढखते बहुत कम है तो यह बहुत जल्दी कर जाता है इससे हम खुले में ही बनाएंगे आप देखना है कि हमारा मसला जो है चिकन का वोगती बढ़िया भिनके आए यह देख्याँ जी उपर स्प्लोड करता है हमारा चिकन जो है 90% टेंटर होगया है अब हमने जो पानी गरम के था एक बाउल्ड तो इसमें डाल देते हैं यह आप अपने आवाशेक कर दालें मैं एक बाउल्ड आता हूं इसे अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं अब इसे हम सिर्फ पास मिटी के ठाग देते हैं और हमारा मुर्ग कालिया है यह बनका दिल्गुत तयार है पास मिटी के ठाग दिया है पास मिटी हो चुके हैं अपना केस को बद कर देता हूं मुर्ग कालिया क्या पोजिशन है हमारा मुर्ग कालिया भोदी शांतर बढ़ चुका है आप देखा बनका त्यार है और ये रेट्व सर्व है नाओ बुद्ध कालिया जुले है एजराबाद के असेपी बनकर त्यार है और मैंसे चक्क्या आपके रताओं की कैसी बनी है मैंसे एक पीछ निकाल जेता है सुपर शुपर लाजवाब भोदी शांतर बढ़ीन है आप लोगे इसका लुपन है थैंक्यू से अडीघ खाम्राज चमोर उन्सा पिंदो निकाल था बनकर अ 돌स्का L신 लुपर बनकर बनकर बढ़ खारी मैंसे पुलेधी उसी उसाज़ पारी